Hello everyone, welcome to my channel NK education. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। परास्नातक कोर्स यानी कि पीजी कोर्स एक साल का होगा, लेकिन क्या यह सभी छात्र इसको कर पाएँगे या इसके लिए भी कुछ मापदंड, कुछ क्राइटेरियाज हैं कि कुछ ही स्टूडेंट इसे कर पाएँगे या सभी कर पाएँगे? तो आज हम जानेंगे कि जो परास्नातक कोर्स है यानी कि जो आप पीजी करेंगे वह एक वर्ष का होगा सभी के लिए या दो वर्ष का होगा, क्योंकि यूजुअली यह दो वर्ष का कोर्स होता है। जब आप ग्रेजुएशन कर लेते हैं, आफ्टर ग्रेजुएशन आपको पीजी करने के लिए दो वर्ष और चाहिए होते हैं। लेकिन अब एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी के अकॉर्डिंग सुनने में आ रहा है कि परास्नातक कोर्स पीजी एक वर्ष का होगा। तो क्या सभी स्टूडेंट इसे कर पाएंगे, आज हम यह जानेंगे, क्योंकि यह बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स समझते हैं कि सभी इसको कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ स्टूडेंट हैं जो इसे नहीं कर पाएंगे। वो कौन से स्टूडेंट होंगे, कौन से कोर्स वाले स्टूडेंट होंगे जो इसे नहीं कर पाएंगे, आइए जानते हैं। यहाँ पर एक साल का होगा पीजी कोर्स। ग्रेजुएशन के बाद विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने अब पोस्ट ग्रेजुएशन यानी पीजी को लेकर भी नया फ्रेमवर्क जारी किया है, जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी के अनुरूप है, जिसमें छात्रों को बीच में कभी भी पढ़ाई छोड़ने और शुरू करने का विकल्प मिलेगा। इससे पहले यह नहीं था, आप बीच में पढ़ाई नहीं छोड़ सकते थे। अगर आपने बीच में पढ़ाई छोड़ी तो आपको फिर वह नए सिरे से करने हो, होती थी। ऐसा नहीं है अब। अब यह है कि अगर आपको लग रहा है आप बीच में पढ़ाई छोड़ सकते हैं, दूसरा विकल्प आप ले सकते हैं। नए फ्रेम के तहत बीई और बीटेक को छोड़ बाकी चार वर्ष से स्नातक कोर्स करने वाले छात्रों के लिए परास्नातक कोर्स एक साल का होगा। यानी कि जो बीई और बीटेक वाले हैं उन पर यह लागू नहीं होगा। यहाँ पर भी इन्होंने साफ लिखा हुआ है बीई और बीटेक के लिए नियम अलग है। बाकी जितने ने भी चार वर्षीय किया है, लेकिन आप यहाँ ध्यान दीजिएगा कि जिनका चार वर्षीय स्नातक है यानी ग्रेजुएशन जिनका फोर इयर्स का है, वो ही एलिजिबल होंगे एक वर्ष के पीजी कोर्स के लिए, जिसमें बीई और बीटेक शामिल नहीं होगा। इस कोर्स वाले स्टूडेंट को छोड़कर बाकी सभी स्टूडेंट एक साल वाला पीजी कोर्स कर सकते हैं, बशर्ते उनका ग्रेजुएशन फोर इयर्स यानी चार वर्षीय वाला कोर्स हो। यह शर्त है, बाकी सभी कर सकेंगे। इसके लिए छात्रों को 260 क्रेडिट अंक जुटाने होंगे। वहीं एक वर्षीय पीजी डिप्लोमा पर छात्रों को 240 क्रेडिट अंक जुटाने होंगे। यूजीसी ने परास्नातक कोर्सों को लेकर जारी किए गए इन फ्रेमवर्क को सभी विश्वविद्यालयों, उच्च शिक्षण संस्थानों को अमल में लाने के भी निर्देश दिए हैं। परास्नातक कोर्स को लेकर तैयार किए गए नए फ्रेमवर्क में चार साल का बीई और बीटेक कोर्स करने वाले छात्रों को उनके लिए परास्नातक कोर्स दो साल का होगा। यानी कि जो बीई और बीटेक वाले हैं, उनका ऐसे ही होगा जैसे अब तक होता आया है, यानी दो साल का उन्हें पीजी कोर्स करना पड़ेगा बीई और बीटेक वालों को। इसके लिए छात्रों को 280 क्रेडिट अंक जुटाने होंगे। वहीं तीन साल का स्नातक कोर्स, वहीं तीन साल का स्नातक कोर्स करने वाले छात्रों के लिए पहले की तरह परास्नातक की पढ़ाई दो साल की होगी। इसके लिए उन्हें 260 क्रेडिट अंक जुटाने होंगे। यूजीसी ने इस फ्रेमवर्क के साथ ही देश भर के सभी विश्वविद्यालय, उच्च संस्थानों से इस फ्रेमवर्क को अपनाने का निर्देश दिया है। अलग अलग नियामकों के बीच बिखरे उच्च शिक्षा के ढांचे को एक दायरे में लाने के लिए प्रस्तावित भारतीय उच्च शिक्षा आयोग के गठन पर केंद्र सरकार ने फिर रुचि दिखाई है। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने मंत्रालय की फिर से ज़िम्मेदारी संभालने के बाद इसमें तेज़ी लाने का दावा किया है और कहा है कि जल्द ही वह इसे कैबिनेट के सामने भी लेकर जाएँगे। यानी कि ये जो शिक्षा मंत्री हैं, केंद्रीय सरकार के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान मंत्रालय की ओर से उन्होंने इसकी पुष्टि भी कर दी है कि वो शीघ्र ही इसका ज़िम्मेदारी को संभालने के लिए कैबिनेट में इस प्रस्ताव को लाने वाले हैं। तो इसमें मुझे लगता है कि आप सभी का कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा, क्योंकि सभी कह रहे थे कि अब पीजी एक साल का हो गया है। ऐसा नहीं है, उसके लिए दो शर्तें हैं। एक बार और रिपीट कर देती हूँ कि बीई और बीटेक वालों के लिए तो है ही नहीं, बाकी जिन अन्य कोर्स के स्टूडेंट के लिए है वो भी उनके लिए ज़रूरी है कि उनका ग्रेजुएशन फोर ईयर यानी कि चार वर्षीय स्नातक कोर्स उनका हो, तो आप पीजी एक वर्ष का कर सकते हैं। अन्य ऐसी ही जानकारी के लिए जुड़े रहिएगा हमारे चैनल के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and thanks for watching.